हेलो एवरीवन, मेरा नाम है आज़ाद और आप देख रहे हैं Indian Diaries. If you want to watch this video in English then you have to go to my another channel where I make this type of videos in English. The link of that channel is given in the description of this video. Okay, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपको किसी भी कंट्री में, मान लीजिए Canada, माल्टा, यूरोप में, चाहे कहीं किसी भी कंट्री में आपको जॉब फाइंड आउट करना है, चाहे फाइंड आउट करना है या आपको वहाँ जाना है, तो कौन से ऐसे प्रोसेस उठाएंगे जिसे जिसके ज़रिए आप आसानी से जॉब पा सकते हैं, वहाँ पे जा सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा तीन ऐसे मीडियम जो कि फ्री है, सिक्योर है और काफ़ी बेहतर है उन लोगों के लिए जो लोग फॉरेन में जाना चाहते हैं और अपना सेटल होना चाहते हैं। तीन ऐसे प्लेटफॉर्म बताऊंगा जो कि आप लोग जानते हैं आसानी से, लेकिन उसमें जो लास्ट वाला जो प्लेटफॉर्म होगा वो काफ़ी मतलब बेस्ट है और अच्छा है, जिसके ज़रिए आप श्योर शॉट जॉब पा सकते हैं। आप आप किसी भी फील्ड में हैं, आप मान लीजिए होटल में काम करते हैं, आप पेंटर है, कारपेंटर है, चाहे आपका कोई एक स्किल हो, चाहे आप हाई लेवल स्किल हो या आपका लेबर जॉब हो, चाहे जो भी आपका जॉब हो, आप आसानी से जॉब यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं। जो मैं आपको आप आज के इस वीडियो में प्रोसेस बताऊँगा, उस प्रोसेस को फॉलो करके आप आसानी से जॉब अपना यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए चलते हैं और बताते हैं कि कौन से ऐसे प्रोसेस हैं जिसके ज़रिए से आप जॉब फाइंड आउट कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ उस वेबसाइट पे, और जिसको आप जानते हैं, बहुत पहले से भी जानते हैं, और फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हमारा वो वेबसाइट है लिंक्डइन। लिंक्डइन एक ऐसा माध्यम है जिसके ज़रिए से आप आसानी से जॉब पा सकते हैं, वो भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट। यहाँ पर जितनी भी वर्ल्ड की कंपनियाँ हैं यहाँ पर लिस्टेड की हुई हैं, और आप यहाँ पर वो लोग पोस्ट भी डालती हैं और अपना यहाँ पर मतलब जॉब का एडवर्टीज़मेंट भी करती हैं। और यहाँ पर आपको समझ लीजिए रिक्रूटर जो है वो भी है, और यहाँ पर इंडिविजुअल जो आप लोग जॉब फाइंड आउट करते हैं आप लोग भी यहाँ पर है। तो आप अगर अपना प्रोफाइल यहाँ पर अच्छा से बिल्डअप करते हैं और करने के बाद आप जो जॉब सर्च करते हैं, चाहे जॉब को इसके ज़रिए अप्लाई करते हैं, तो चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपको यहाँ से रिक्रूटमेंट हो जाए। तो मैं आपको वही बताऊंगा कि आप सबसे पहले अपना लिंक्डइन एक प्रोफाइल खोल लें, अगर आपको नहीं आता है तो अकाउंट खोल लें, और खोलने के बाद आप अपना प्रोफाइल को स्ट्रॉन्ग बनाएं, मतलब बिल्ड करें। जो जो आपने जॉब किया है, जो आपने एजुकेशन लिया है, वो सब आप यहाँ पे मेंशन करें। ये सब मेंशन करने के बाद आपको सेकेंड जो काम करना है लिंक्डइन पे, वो ये करना है कि आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है। मैं आपको बता दूं कि जॉब के अप्लाई करने के लिए आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा। जब आप लिंक्डइन का प्रोफाइल खोल के रखिएगा तो आपकी स्क्रीन के सामने ऐसे ही कुछ देखने को मिलेगा। तो आपको कुछ करना नहीं है। ये जो आप टॉप में देख रहे हैं जॉब्स, इसमें जब आप क्लिक कीजिएगा, होम, नेटवर्क, जॉब्स, मैसेज, ये सब रहते हैं। तो जो आप जॉब्स लिखा हुआ है इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज खुल जाएगा। इसमें आपको कुछ करना नहीं है। जैसे मान लीजिए आप जिस कैटेगरी में, मतलब जिस फील्ड में आप जॉब सर्च करना चाहते हैं, जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं, उसको यहाँ मेंशन कीजिएगा। जैसे एग्जाम एग्जांपल मैंने लिख के रखा है यहाँ पे होटल मैनेजर का।
यहाँ पर होटल मैनेजर मैंने लिखा और फिर यहाँ पे कंट्री लिख दिया। मान लीजिए मैं कनाडा में कंट्री मतलब कनाडा में जॉब फाइंड आउट करना चाहता हूँ होटल मैनेजर का, तो मैंने यहाँ होटल मैनेजर लिख दिया और यहाँ पे कनाडा लिख दिया। उसके बाद मैं यहाँ पे सर्च में जब क्लिक करूँगा तो मुझे जितने भी होटल मैनेजर का जॉब है कनाडा में, जो एम्प्लॉयर हैं, जो कंपनियाँ हैं, उनके बारे में ये डिटेल मुझे दिखाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर अभी देख सकते हैं। और ये कंपनी है और ये कंपनी है, ये कंपनी है, सब जॉब जनरल जनरल मैनेजर के हैं और ये सब मतलब कनाडा के ही है। तो अगर किसी के में आपको लगता है कि आपको अप्लाई करना चाहिए, इसके बारे में आपको ज़्यादा जानना है, तो उस पर आप क्लिक कीजिएगा तो उसके राइट हैंड साइड में आपको उसके बारे में डिटेल निकल के सामने आ जाएगा। जैसा कि मैंने उसके ऊपर क्लिक किया हुआ है तो ये उसके बारे में डिटेल पूरा बता रहा है कि कैसे अप्लाई करना है, जॉब्स क्या है, कहाँ का बेस है, उसके बारे में जॉब का डिटेल लिखा हुआ है और, और रोल क्या है, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी सब यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। इसको आप रीड आउट कर लीजिएगा और आपको लगता है कि ये आपके लोगों के लिए बेस्ट है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। आप लिंक्डइन से भी अप्लाई कर सकते हैं या इनमें जैसे प्रोसेस बताया रहेगा उसके ज़रिए से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप और भी जॉब यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ होटल मैनेजर वाले जो लोग ही यहाँ पे जॉब फाइंड आउट कर पाएंगे। आपका जो भी मतलब प्रोफाइल है, आपका जो भी जॉब एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर लिख के उसके बारे में आप और जो कंट्री में आप जॉब फाइंड आउट करना चाहते हैं उसके बारे में लिख के यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। तो डायरेक्ट यहाँ पर कंपनियाँ आ जाएंगी, डायरेक्ट यहाँ पर एचआर जो होते हैं उनका प्रोफाइल यहाँ पर आ जाएगा, जिससे आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं और उनसे बात कर सकते हैं। तो ये काफ़ी ट्रस्टेड और बेस्ट और फ्री मीडियम है जिसके ज़रिए आप फॉरेन में किसी भी कंट्री में जॉब पा सकते हैं। तो इसको ज़रूर आप लोग प्रेफरेंस दीजिए। अगर मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं तो इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दीजिए और इस पर आप अप्लाई कीजिए, ठीक है। और ये तो हो गया हमारा फर्स्ट चीज़। और सेकंड वहीं अगर हम लोग बात करते हैं कि कौन से ऐसे कंट्रीज़ है, मतलब कौन से ऐसे आ, मतलब और दूसरा मीडियम है जिसके ज़रिए आप आसानी से जॉब पा सकते हैं, तो मैं आपको दिखा दूं कि वो जो जॉब्स का करने मतलब फाइंड आउट करने का जो ज़रिया है वो आपको ये कह लीजिए कि आपका ये है, मतलब गूगल पे जैसे मान लीजिए जाकर आप लिखिएगा जॉब्स इन कनाडा, तो आपको बहुत सारे ऐसे जॉब सर्च वेबसाइट मिल जाएंगे जो आपको जॉब वहाँ पे फाइंड आउट करके बताती हैं। तो सेकंड, पहला तो आपका हो गया लिंक्डइन, सेकंड हो गया आपका जॉब सर्च वेबसाइट्स, जैसे आप कह लीजिए Naukri dot com, job bank Canada, Canada Indeed और इसके अलावा और भी जो जॉब साइट्स है उसको आप देख सकते हैं। इसमें जाके आप उसका प्रोफाइल खोल के आप उस वेबसाइट पे अपना मतलब अकाउंट बना के आप इस पे जॉब फाइंड आउट कर सकते हैं। मैं मेन बता दूं, अगर आप कनाडा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कौन से ऐसे फेमस जॉब सर्च वेबसाइट है, तो उसके बारे में मैं आपको बता दूं कि सबसे फेमस जो है वो आपका इंडीड है। इंडीड को आप प्रेफर कर सकते हैं। इसमें होता क्या है कि आपके जो मतलब कंपनियां हैं, जो मेन मेन कंपनियां, उनके यहाँ जो जॉब्स निकलती हैं वो डायरेक्ट ये पब्लिश करता है अपने वेबसाइट पे।
और तो ये काफ़ी बेहतरीन है, इसको आप प्रीफर कर सकते हैं कनाडा के लिए। इसके अलावा आप जॉब बैंक को भी देख सकते हैं, ये कनाडा गवर्नमेंट का ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट Jobs को पब्लिश किया जाता है। इसके अलावा आप नौकरी को भी देख सकते हैं, नौकरी डॉट कॉम को, और इसके साथ और भी Jobs है, वेबसाइट हैं जिसको आप देख सकते हैं, आप वहाँ से जॉब फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन ये तीन मेन है जिसके बारे में मैंने आपको बताया है, और इन ये तीन जो है आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा जब आप इसमें जॉब फाइंड आउट कीजिएगा। तो जैसा कि मैंने एग्जांपल के तौर पर मैंने कनाडा का जो इंडीड है उसको मैंने खोला है, और इसमें आप देख सकते हैं कि पैकेज हैंडलर वेयर हाउस के लिए काम है यहाँ पर, और ये आपका ए बी में है जॉब है, कनाडा में लोकेशन है इसका। इसका बारे में अगर ज़्यादा आपको डिटेल लेना है तो इस पर आप जब क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पर दिखाएगा कि मतलब इसके बारे में डिटेल्स आपको मेंशन कर देगा, तो आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा फिर मैंने आपको जो नौकरी डॉट कॉम के बारे में बताया था, नौकरी डॉट कॉम जो ये, ये नौकरी के बारे में यहाँ पर बताता है, डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज़ के यहाँ पर भी दिखाता है। तो अगर इसमें आपको जॉब करना है तो इसको भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं, इसको भी आप देख सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा पहला लिंक्डइन हो गया, दूसरा हमारा जॉब सर्च वेबसाइट से, और लास्ट में मैं आपको बताता हूँ तीसरा और सबसे मेन, तीसरा और सबसे मेन इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि ये जो है डायरेक्ट आप कंपनी के साथ अटैचमेंट कर रहे हैं, मतलब डायरेक्ट कंपनी में जाके उसके वेबसाइट में जाके आप जॉब के लिए अप्लाई कीजिएगा। तो वो कैसे कीजिएगा, मान लीजिए आप किसी होटल में काम करते हैं, किसी रेस्टोरेंट में काम करते हैं और आप कनाडा में रेस्टोरेंट में अप्लाई करना चाहते हैं, जो भी रेस्टोरेंट है कनाडा में उसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो आपको कुछ नहीं, जितने भी कनाडा में रेस्टोरेंट है उसको पहले आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा और उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके वहाँ से आपको अप्लाई करना पड़ेगा, उनके कैरियर पेज से, उनके आ, मतलब कैरियर जो सेक्शन होता है वहाँ से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपका काम होगा कि कनाडा में कितने रेस्टोरेंट है, कौन-कौन से रेस्टोरेंट है, उसको फाइंड आउट करना है। तो जस्ट आप गूगल में लिखिएगा रेस्टोरेंट इन कनाडा, उसके बाद आप सर्च कीजिएगा तो बहुत सारे आपको आपके पास सर्च रिजल्ट आ जाएंगे। तो आपको निकालना है कि कौन से ऐसे बेस्ट बेस्ट मतलब रेस्टोरेंट है वहाँ पे। तो मैं एग्जांपल इसी के लेता हूँ, the best restaurant in Canada. इसको जब मैं क्लिक करूँगा तो ये हमारे सामने एक पेज खुलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसा पेज खुला हुआ है। तो आपको इस तरीके से ही फाइंड आउट करना है। तो मान लीजिए आपको टोरंटो में कौन से रेस्टोरेंट है, मॉन्ट्रियल में कौन से है, कैलगरी में कौन सा है, तो आपको जिस सेक्टर में जाना, मतलब जिस आपको प्रोविंस में जाना है वहाँ पे आप सिलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए मैं टोरंटो को सिलेक्ट करता हूँ और करने के बाद फिर मेरे सामने जो टोरंटो में जो रेस्टोरेंट है वो सब मेरे सामने खुल जाएंगे। आपको यहाँ पे कुछ करना नहीं है, बस इसके जो भी रेस्टोरेंट है उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। वहाँ पर जाने के लिए आपको इसी ज़रिए से आना पड़ेगा। तो जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं इसको चॉइस करता हूँ और इसको मैं खोलता हूँ, ठीक है। जब इसको आप खोलिएगा तो आपके सामने ये खुल जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं ये खुला हुआ है। तो ये तो खुल गया, रेस्टोरेंट के बारे में बता रहा है। तो मुझे रेस्टोरेंट की इस रेस्टोरेंट के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, तो उसके लिए यहाँ पर मुझे क्लिक करना पड़ेगा जहाँ वेबसाइट लिखा हुआ। जब आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चले जाएगा रेस्टोरेंट का। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये ऑफिशियल वेबसाइट है उस रेस्टोरेंट का। तो यहाँ पर तो मुझे यहाँ पर आने के बाद हमको एक ही चीज़ देखना होगा कि यहाँ पर कैरियर पेज कहाँ है। अगर इसमें कैरियर पेज है तो मैं उसमें जाकर अप्लाई करेंगे, उसमें क्या प्रोसेस है, क्या क्या Jobs निकला है वो मैं देख लूँगा। अगर नहीं है तो इसको हम फिर लीव आउट कर देंगे, मतलब इस रेस्टोरेंट को हम लोग छोड़ देंगे, फिर दूसरे रेस्टोरेंट को हम लोग पकड़ेंगे।
तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई कैरियर पेज नहीं है, ऊपर भी देख सकते हैं और नीचे भी देख लिए हमने, कोई नहीं है। तो इसको हम छोड़ देंगे, फिर हम दूसरे रेस्टोरेंट को देखेंगे। तो दूसरे रेस्टोरेंट को देखने के लिए फिर हम इसी पेज में जाते हैं वापस, और इस रेस्टोरेंट में तो मुझे नहीं मिला कैरियर पेज। अब इस रेस्टोरेंट को मैं चेक करता हूँ इसमें है कि नहीं है। तो जब मैं इसको क्लिक करूँगा तो फिर मेरे सामने ये पेज भी खुलेगा, ठीक है। और जैसा कि देख सकते हैं आप ये पेज खुल गया है, goodly good fellas wood oven pizza, ये कंपनी है, मतलब रेस्टोरेंट है। तो इसका मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे जाऊंगा, उसके लिए मैं मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। जब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो वह मुझे उसका ऑफिशियल वेबसाइट पे लेकर चला जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम इस वेबसाइट पे आ चुके हैं और फिर यहाँ पर आने के बाद हमको मतलब फाइंड आउट करना पड़ेगा ऊपर में या नीचे में हमें वो ऑप्शन जिसके बारे में मैं आप अभी बताया था मैंने। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर इस वेबसाइट में यहाँ पर नीचे में दिया हुआ कैरियर्स, और इसका ऊपर में भी जैसे आप देख सकते हैं इसका ऊपर में जो मेन्यू है यहाँ पर भी दिया हुआ कैरियर्स। तो हमको किसी भी वेबसाइट को खोलना है तो हमको इसी ऑप्शन में आना है, ये जो कैरियर बताया हुआ इसी ऑप्शन में हमको आना है और इसको हमको खोल के देखना है कि इस रेस्टोरेंट में चाहे इस कंपनी में चाहे जो भी आप वेबसाइट खोलें उसमें कौन-कौन से जॉब्स अभी अवेलेबल हैं, मतलब कौन-कौन से जॉब्स अभी पोस्ट किए हुए हैं। तो जब इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये पेज खुल जाएगा और इसमें बताया हुआ कंपनी के बारे में और इसके कैरियर के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कहा रहा है कि अगर, मतलब कहा जा रहा है कि ज्वाइन the crew, अगर आपको क्रू मतलब ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से कर सकते हैं कि आपको अपना रैप शीट मतलब रेज्यूम आपको भेजना है और आपको इस ईमेल आईडी पे भेजना है। इसका मतलब आपको कि आप जो आप काम किए को जो चीज़ जानते हैं आपको इसमें सेंड कर देना है। तो इसमें इस तरीके से बताया हुआ कि इसमें ये काम आपको मतलब दिखाया गया है, इसमें ज़्यादा नहीं बताया हुआ कि कौन-कौन से जॉब्स निकले हुए हैं। तो हर कंपनी हर रेस्टोरेंट का अपना अपना मतलब पॉलिसी होता है, काम करने का तरीका होता है कि कैसे किया जाता है और हर एक चीज़ को इस तरीके से डिफाइन किया जाता है। तो आपको सिर्फ यही देखना है कि यहाँ पर आपके लिए मतलब कैरियर का ऑप्शन क्या है। कई कई जगह में कैरियर लिखा रहेगा, कहीं में आपको लिखा है जॉब्स लिखा रहेगा, ऐसे करके कुछ ऑप्शंस आपको लिखे रहेंगे। तो इस तरीके से आपको फाइंड आउट करना है। तो मैं आपको बता दूं कि ये काफ़ी बेस्ट तरीका है अगर आपको जॉब लेना है फॉरेन कंट्रीज़ में, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, और आपको अपने कैटेगरी के हिसाब से, नीच के हिसाब से अगर आपको जॉब फाइंड आउट करना है तो आप इस तरीके को जो मैंने थर्ड लास्ट में मतलब जो ऑप्शन बताया है इसको आप फॉलो कर सकते हैं। काफ़ी आसान और बेहतरीन और फ्री ऑफ कॉस्ट ये तरीका है और ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, काम करता है उन लोगों के लिए जो लोग इस पर रेगुलर मतलब अप्लाई करते हैं। अब ये नहीं कि आपने एक या दो कंपनी में अप्लाई किया, एक या दो रेस्टोरेंट में अप्लाई किया, एग्जाम्पल के थ्रू मैं बता रहा हूँ, और उसके बाद फिर आपने छोड़ दिया। तो आप अगर ऐसे करते हैं तो ऐसे नहीं हो पाएगा, आपको कंटिन्यूटी करना पड़ेगा, आपको रेगुलरली आपको अप्लाई करना पड़ेगा, रेगुलरली आपको इसमें लगना पड़ेगा, फिर आपको कुछ दिन जाने के बाद आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो बस मैंने आज के इस वीडियो में यही कवर किया कि कैसे आपको तीन ऐसे मीडियम के ज़रिए, तीन ऐसे माध्यम के ज़रिए आप आसानी से Abroad में जॉब पा सकते हैं और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, और आप Abroad जा सकते हैं बिना किसी ज़्यादा मतलब आठ लाख, दस लाख, पंद्रह लाख जो भी आपका अमाउंट है, ये बिना किसी दिए हुए आप खुद से ये काम कर सकते हैं। तो इसी बेसिस में मैंने ये वीडियो बनाया है और मैं कोशिश करूंगा इस तरह के और वीडियो लेकर आने के लिए। अगर आप लोग इस चैनल पर मतलब पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हमें प्रमोट कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों में और फैमिली में इसे शेयर कीजिएगा।